हाय गाइस, आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप 100% यूनिक कंटेंट लिख सकते हैं और उसके साथ साथ आप कंटेंट राइटर बन जाएंगे और ब्लॉगर बन जाएंगे। फिर आप इजीली ब्लॉगिंग कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैंने एक ऐसी ट्रिक बताई है जिस ट्रिक का यूज करके आप किसी भी सब्जेक्ट का कंटेंट लिख सकते हैं। आपको पाइथन की नॉलेज नहीं है, आप पाइथन का कंटेंट लिख लेंगे। आपको एआई की नॉलेज नहीं है, एआई का कंटेंट लिख लेंगे। आपको किसी भी फील्ड का कंटेंट लिखना हो, आप इस मेथड को फॉलो करके लिख सकते हैं। तो वीडियो होने वाली है बहुत इंपॉर्टेंट। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो इस चैनल को जरूर Subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। और मैं जिस मेथड को फॉलो करता जाऊं आपको भी उसी मेथड को फॉलो करना है। जस्ट फाइव मिनट में आप एक कंटेंट राइटर बन जाएंगे एज वेल एज ब्लॉगर बन जाएंगे। तो मैं गूगल पे आ गया हूँ। गूगल पे अब जो मैं मेथड करूंगा आपको उस मेथड को पूरा step by step फॉलो करना है। तो ठीक है, मैं एक Website सर्च करता हूँ। आप ये Website का नेम देख सकते हैं, स्मॉल एसईओ टूल। आपको सेम ये नेम सर्च करना है, आप नेम पढ़ सकते हैं, आपको ये नेम सर्च करना है। इस नेम को सर्च करने के बाद आपको इस Website पे आना है। अब देखिए प्रोसेस क्या रहने वाला है। सबसे पहले मैंने एक Website से कंटेंट लिया हुआ है, ये देख सकते हैं नोट पे ये कॉपीड कंटेंट है, ये एक Website से लिया हुआ है, तो ये हंड्रेड परसेंट कॉपीड कंटेंट है। मैं इस Website में जाके इस कंटेंट को चेक करूंगा तो आप देखेंगे हंड्रेड परसेंट कॉपीड आएगा। फिर मैं एक और टूल लूंगा, उस टूल की मदद से उसको हंड्रेड परसेंट यूनिक बना दूंगा आपके सामने लाइव। देखिए कैसे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इस Website में आया और अब आपको पूरा स्टेप्स को देखना है, तो चलते हैं। देन आप देख सकते हैं जो कंटेंट है हंड्रेड परसेंट कॉपीड कंटेंट है। अब हम इसको हंड्रेड परसेंट यूनिक में बदलने वाले हैं। अब आपने देखा कि ये कंटेंट हंड्रेड परसेंट कॉपीड था। अब आपको आना है ग्रामरली पे। जो मेथड मैं बताऊं आपको उस मेथड को फॉलो करना है। देखिए ग्रामरली वैसे तो आपको पता होगा, बट देखिए अब मैं जो बता रहा हूं आपको उसको ध्यान से सुनना है। ग्रामरली में एक्चुअली में आपको करना क्या है अब ये देखना। ग्रामरली पे आया और ग्रामरली पे आने के बाद ये Website पहली है ग्रामरली फ्री ऑनलाइन असिस्टेंट, आपको इसमें आना है। देखिए जो मेथड मैं बताऊंगा आपको पूरा उस मेथड को फॉलो करना है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा न्यू, तो आपको न्यू पर क्लिक करना है। एंड न्यू पर क्लिक करने के बाद जो कंटेंट आपका हंड्रेड परसेंट कॉपी था, यानी कि जो कंटेंट आपने किसी Website से उठाया था उस कंटेंट को पूरा कॉपी करना है और यहाँ पर देना है। अब देखिए ग्रामरली ग्रामर मिस्टेक तो सही करता ही है, बट आपको पता होना चाहिए सिनोनिम सिमिलर वर्ड्स भी आपको बताता है। तो बस आपको कुछ वर्ड्स के सिमिलर वर्ड्स को यूज करना है। अभी मैं एज इट इज पूरा सेंटेंस फॉर्म में वर्ड्स यूज नहीं करूंगा, बट आपको जब आपको बनाओगे आप अपना सेंटेंस तो एक सेंटेंस फॉर्म में वर्ड्स को यूज करना है। जैसे इन Digital Marketing और रिपोर्टिंग, तो मैं रिपोर्टिंग के और सारे सिनोनिम्स आ रहे हैं, अगर चाहो तो आप चेंज कर सकते हो। मैं भी रिपोर्टिंग का एक सिनोनिम्स ले लेता हूं, राइटिंग एंड देन एनालिटिक्स का आप चेंज करना चाहे कर सकते हैं। इंजन, इसके भी बहुत सारे सिनोनिम्स आ रहे हैं, तो ट्रांसफॉर्मर ले लेते हैं। अभी एग्जांपल के लिए मैं कुछ सिनोनिम्स ले रहा हूं, फिर आपको एक सेंटेंस फॉर्म में लेना है, मैं बार बार बोल रहा हूं।
फिर जैसे कि लेयर्ड, इसके इस पे क्लिक करना है, सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है, उसका कोई सिनोनिम नहीं होगा तो यहाँ पे लिखा जाएगा नो सिनोनिम्स, तो हम दूसरा वर्ड लेते हैं, दूसरे वर्ड्स के सिनोनिम देखते हैं, ऑपरेशंस कर देते हैं हम इसको, विच अलाउ टू अलाउ को देखिए यहाँ पे कुछ रॉन्ग आ रहा है तो इसको मैं अलाउ उसको अलाउ कर देता हूँ, ऑपरेशंस का भी कुछ रॉन्ग आ रहा है तो आप ऑपरेशंस कर देते हैं, यानी कि जो भी मिस्टेक्स होगी वो आपको पूरा बता देगा। और आपका जो कंटेंट अभी जो 100% प्लेगरिज्म आ रहा था उसको मैं अभी 100% यूनिक बनाने वाला हूं आपके सामने, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसके इतने सारे सिनोनिम्स आ रहे हैं, तो आप ब्रांड को अगर आप चाहें तो आप चेंज करना चाहें चेंज कर सकते हैं। मॉनिटर को मैंने अभी कर दिया एग्जाम्पल के लिए ऑब्जर्व, रियल टाइम को ठीक है यही रहने देते हैं, हाउ को देखते हैं क्या कर सकते हैं, ये हम कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं बिल्कुल चेंज कर रहा हूँ सिंपली समझाने के पर्पज से, फिर आप बिल्कुल आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, ठीक है। मैंने इतना चेंज कर दिया, मैं इतना ही अभी कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने इतना चेंज कर दिया और इसको मैंने कॉपी किया। अब हम फिर से उसी टूल में जाकर चेक करेंगे, फिर हम देखेंगे कितने परसेंट यूनिक आया ये। आप यहाँ पर 1000 वर्ड्स एक बार सकते हैं टूल में, तो उसकी टेंशन नहीं है। अभी देखिए मैं एग्जांपल के लिए मैंने कम वर्ड्स लिए, बट बाद में आपको पूरे वर्ड्स एक साथ लेने हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे आया, वेट फॉर टू मिनट्स, तो तो अब आप देख सकते हैं ये जो कंटेंट है 100% यूनिक हो चुका है और यही हमारा एम था। अब देखिए आपने देखा 100% जो लाइक प्लेगरिज्म वाला कंटेंट था, 100% जो कॉपीड कंटेंट था, हमने उसको 100% यूनिक कंटेंट में चेंज किया। ओनली दो टूल का यूज। कौन सा टूल पहला था? पहला टूल था स्मॉल एसईओ टूल, देन दूसरा टूल था ग्रामरली। ग्रामरली क्योंकि हमें जो सिनोनिम्स होते हैं ग्रामरली बताता है, तो बस उन, उन वर्ड्स के synonyms, synonyms mean similar words, हम उन वर्ड्स के वर्ड्स ले लेते हैं, जैसे कि बेस्ट का और दूसरा सिमिलर हो गया, हम उसके सिमिलर वर्ड्स ले लेते हैं एंड देन पूरे कंटेंट को चेंज कर देते हैं। अब आपके मन में एक डाउट आ रहा होगा, मैं आपको एक डाउट क्लियर कर देता हूं। जो कंटेंट राइटर होता है, अगर आप उससे पाइथन का कंटेंट बोलेंगे वो पाइथन का लिखेगा, आप उससे सोशल साइंस का कंटेंट बोलेंगे वो सोशल साइंस का लिखेगा, आप उससे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कंटेंट बोलेंगे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का लिखेगा, वो हर एक टाइप के कंटेंट लिख सकता है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि उसको इतनी नॉलेज कहां से आई। उसको नॉलेज देखिए लिमिटेड ही होती है, बट उसके पास आइडियाज होते हैं कि कैसे कंटेंट को 100% कॉपीड कंटेंट को 100% यूनिक कंटेंट में कन्वर्ट किया जा सकता है। और हम लोग भी यही यूज करते हैं और इसके यूज से भी हमने गूगल एडसेंस से अप्रूवल कराया है, तो आप भी इसका यूज कर सकते हैं। 100% कॉपीड कंटेंट को 100% यूनिक में, बिल्कुल कॉपीड कंटेंट को 100% यूनिक बना लो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को जरूर Subscribe करें और जो भी कंटेंट राइटर बनना चाहता है उसको ये वीडियो शेयर कर दें, क्योंकि मार्केट में हजारों Content writing के प्रोजेक्ट मिल रहे हैं बट आप लोग नहीं लेते हैं, बट अब आपको लेना है क्योंकि आप पांच मिनट में कंटेंट को अब आप चेंज कर सकते हैं। तो thank you guys, thank you watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर Subscribe करें। Thank you guys.